नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे हम सबकी डाइट की सबसे महत्वपूर्ण क्रॉप के बारे में, और वो है rice. rice, चावल, धान या paddy किसी भी नाम से जाने, ये वो ऐतिहासिक क्रॉप है जिसने मानव सभ्यता को बदलने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। rice का ओरिजिन हुआ था इंडो बर्मन रीजन में, पर rice की स्पीसीज़ ओराइजा सटाइवा को सबसे पहले चाइना ने डोमेस्टिकेट किया और उसके बाद वहाँ से वो पूरी दुनिया में फैल गई। दूसरी स्पीसीज़ जिसे साउथ अफ्रीका में कल्टीवेट किया गया वो थी ओराइजा ग्लैबरेमा, और ये सेकंड कल्टीवेटेड स्पीसीज़ है और ये उसी रीजन तक कन्फाइंड रही। आज rice जो 3.5 बिलियन लोगों का स्टेपल फूड है, आज उसकी बहुत सारी स्पीसीज़ कल्टीवेट की जाती हैं, ब्रीडिंग कराई जाती है। बहुत सारी स्पीसीज़ और बहुत सारी वैरायटीज़ वाइल्ड और इंडिजिनस वैरायटीज़ के तौर पर भी इसको ग्रो किया जाता है। इंटरनेशनल rice रिसर्च इंस्टीट्यूट जो फिलिपाइंस में है, उसने अराउंड rice की 1 lakh Asian varieties, 1500 African varieties और अराउंड 4500 वाइल्ड वैरायटीज़ को प्रिजर्व किया है। rice एक ऐसी क्रॉप है जो पूरी दुनिया में एशिया से, स्पेशली इंडिया से ट्रैवल करके गई। 300 बीसी में अलेक्जेंडर ने इन्वेड किया था इंडिया में, और वापस लौटते टाइम जो ग्रीक्स थे वो उसको मिडल ईस्ट में ले गए। वहाँ उन्होंने rice को एज अ फूड क्रॉप के साथ साथ मेडिसिनल पर्पसेस के लिए भी यूज़ किया। 87% कंजप्शन जो rice का होता है वो एशियन कंट्रीज़ में होता है, और rice का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है चाइना में, इंडिया में, वियतनाम में, इंडोनेशिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश में। इसी के साथ साथ जब भी आप अगली बार rice को कंज्यूम करें तो याद करें कि किस तरह से ये क्रॉप ने हमको नोमैड से सिविलाइज बनाया। इसी के साथ साथ धन्यवाद दें इस क्रॉप का और इसको ग्रो करने वाले फार्मर्स का, क्योंकि इतना आसान काम नहीं है इसे ग्रो करना। धन्यवाद।